एक हज़ार रुपये से लेकर पाँच हज़ार रुपये तक का पर्सनल लोन सिर्फ और सिर्फ केवाईसी पर। दोस्तों यहाँ पर आप लाइव देख पा रहे होंगे, मैं यहाँ पर कहीं पर भी कुछ भी नहीं मतलब कर रहा हूँ, मैं आपको लाइव दिखा रहा हूँ। यहाँ पर आप लाइव देख पा रहे होंगे, एक हज़ार रुपये से लेकर पाँच हज़ार रुपये का लोन आप यहाँ पर ओनली केवाईसी यानी कि सिर्फ केवाईसी पर ले सकते हैं। बस आप केवाईसी कंप्लीट करेंगे, आपको कोई डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं करना है, ना आपको बैंक स्टेटमेंट अपलोड करना है, ना इनकम प्रूफ, कुछ भी आपको अपलोड नहीं करना है। बस आपको अपने आधार कार्ड, पैन कार्ड से केवाईसी कंप्लीट करना है और केवाईसी आपका जैसे ही कंप्लीट हो जाता है तो आपका लोन आपको बैंक अकाउंट में डायरेक्टली मिल जाएगा। मैं आपको सबसे पहले प्रूफ दिखा देता हूँ। जैसे कि यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ, Apply now का ऑप्शन मिलता है, Apply now के ऊपर मैं क्लिक करता हूँ। अब क्लिक करने के बाद यहाँ पर आ चुका है पाँच हज़ार रुपये का मुझे लिमिट मिला हुआ है, क्रेडिट लिमिट, ठीक है। अब मैं इसको यहाँ पर बैंक में लेने के लिए चेक माई क्रेडिट लिमिट में क्लिक करके अपने बैंक अकाउंट में अमाउंट को सिलेक्ट करने के बाद अपना डिटेल्स डाल के इसको ले सकता हूँ केवाईसी कंप्लीट करने के बाद। जैसे कि यहाँ पर पाँच हज़ार रुपये तक का आपको लोन फर्स्ट टाइम पर प्रोवाइड किया जाता है, चार परसेंट के इंटरेस्ट पर। टेन्योर जो रहेगा वो आपका रहेगा तीन महीना, यानी कि तीन महीनों तक के लिए आप पर्सनल लोन इस एप्लीकेशन से आप ले सकते हैं। आपको बस नेक्स्ट पे क्लिक करना है, अपना डिटेल्स फिल करना है, उसके बाद आपका लोन अमाउंट डायरेक्टली आपके बैंक अकाउंट में मिल जाएगा और इसके लिए आपको कोई इनकम प्रूफ अपलोड नहीं करना होगा। अब कैसे लोन को लोन के लिए Apply करना है, क्या एप्लीकेशन का नाम है, कहाँ से इंस्टॉल करना है, टोटली मैं आपको ए टू जेड प्रोसेस बताऊंगा। कहीं पर भी मैं आपको वीडियो को फैक्ट नहीं जानकारी दूंगा, रियल जानकारी दूंगा। और साथ ही साथ ये जो एप्लीकेशन है वो आरबीआई रजिस्टर्ड एप्लीकेशन है, यानी कि जेन्युइन एप्लीकेशन है। तो कैसे आपको लोन के लिए Apply करना है, चलिए मैं आपको सबसे पहले प्रोसेस बताता हूँ। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
देखिए यहाँ पर आपको आसानी से 100% अप्रूवल के साथ लोन लेने के लिए सबसे पहले आपको एप्लीकेशन को ओपन करना है। एप्लीकेशन को कहाँ से इंस्टॉल करना है वो आपको यहाँ पर जो है एप्लीकेशन का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आपको सबसे पहले एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के बाद ओपन करेंगे, नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको एग्री एंड कंटिन्यू का, आप एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा I agree to all का, इस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद एग्री एंड कंटिन्यू के ऑप्शन पर नीचे आप क्लिक करेंगे। Then click करने के बाद वाइल यूजिंग द app, फिर अलाउ पे क्लिक करेंगे। अब अलाउ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर डालने के लिए कहा जाता है। आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है और यहाँ पर आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। एक ओटीपी आएगा, ओटीपी डाल के आप यहाँ पर अकाउंट बना लेंगे। तो यहाँ पर मैं मोबाइल नंबर को डाल लेता हूँ।
अब एप्लीकेशन में मोबाइल नंबर डाल के आप यहाँ पर जो है अकाउंट बना लेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेगा, एक कैश लोन जिसमें आपको ऑप्शन मिलेगा पाँच हज़ार रुपये से लेकर एक लाख रुपये तक का लोन लेने का, और सेकंड ऑप्शन मिलेगा लेवल अप लोन जिसमें आपको ओनली केवाईसी पर, सिर्फ केवाईसी पर लोन मिल जाता है एक हज़ार रुपये से पाँच हज़ार रुपये तक का लोन। तो अगर आपको ज़्यादा लोन चाहिए तो यहाँ पर आप ऊपर में ऑप्शन मिलेगा Apply now का, इस पर क्लिक कर सकते हैं। अगर आपको कम अमाउंट का लोन चाहिए तो आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा ओनली केवाईसी वाला, इसमें आपको Apply now का ऑप्शन मिलेगा, आपको सिंपली Apply now पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको लिमिट मिलेगा पाँच हज़ार रुपये का फर्स्ट टाइम पर। अब यहाँ पर नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा चेक माई क्रेडिट लिमिट का, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे।
अब देखिए यहाँ पर आप नेक्स्ट पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको अपना पैन कार्ड नंबर डालना है, जैसे कि मैंने आपको पहले कहा था। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा इंटर पैन नंबर का। यहाँ पर पैन कार्ड नंबर डाल के यहाँ से आप नेक्स्ट करेंगे। अब यहाँ पर आप नेक्स्ट पेज पर आएंगे। पैन कार्ड नंबर डालने के बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा इंटर आधार नंबर का। यहाँ पर आप आधार कार्ड नंबर डाल के प्रोसीड करेंगे। आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी आपको सबमिट करना होगा। तो यहाँ पर आपको आधार कार्ड नंबर डाल के प्रोसीड पे क्लिक करना है। अब देखिए आपको एक ओटीपी सेंड किया गया है आपके मोबाइल नंबर पर जो आपके आधार कार्ड के साथ लिंक है, उस ओटीपी को यहाँ पर डाल देना है। आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक है वो डाल देना है और यहाँ पर आपका केवाईसी जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। आपको सबमिट पे क्लिक करके केवाईसी को यहाँ से कंप्लीट कर लेना है।
अब आप यहाँ पर PAN card Aadhaar card number डाल के नेक्स्ट करेंगे तो आप आ जाएंगे नेक्स्ट पेज पर। अब यहाँ पर आपको अपना कुछ डिटेल्स फिल करना होगा, जैसे कि सबसे पहले नंबर पर ऑप्शन मिलेगा व्हाट्स द लोन पर्पस, आपका लोन लेने का क्या उद्देश्य है, क्या कारण है, वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर पूछा गया है आपका मैरिटल स्टेटस क्या है, सिंगल है या मैरिड है, वो आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप कहाँ तक पढ़े लिखे हैं वो आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर पूछा गया है आपका जो घर है वो खुद का है या रेंट का घर में रहते हैं, वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको पूछा गया है आपका रोजगार का स्थिति क्या है, यानी कि आप सैलरीड पर्सन है, कहीं पर जॉब करते हैं सैलरीड करेंगे। अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड है, खुद का बिजनेस करते हैं या स्टूडेंट या हाउस वाइफ है, वो आप अपना सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर पूछा गया है रेगुलर एम्प्लॉयर है तो रेगुलर एम्प्लॉयर पे आप क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा आप कितने समय से काम कर रहे हैं, जो भी काम आप कर रहे हैं वो आप यहाँ पर एक जो है टाइम सेलेक्ट करेंगे, जितने दिनों से आप काम को कर रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको पूछा गया है आप जिस भी काम को कर रहे हैं आपके company का या आपके दुकान का नाम क्या है, जो आप काम कर रहे हैं उस दुकान का नाम क्या है। आप अगर सेल्फ एम्प्लॉयड सेलेक्ट किए हैं तो दुकान का नाम डालना है। अगर आप कहीं पर सर, मतलब गवर्नमेंट गवर्नमेंट जॉब या प्राइवेट जॉब करते हैं तो उस company का नाम आपको यहाँ पर डाल देना है। जैसे कि मैं यहाँ पर डाल लेता हूँ अपने company का नाम, मतलब दुकान का नाम, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। अब यहाँ पर पूछा गया है आप किस क्षेत्र में कुछ किस उद्योग में काम करते हैं, यानी किस टाइप का काम आप कर रहे हैं, वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा कि आप किस टाइम, मतलब क्या आपका पद है जिस काम को आप कर रहे हैं। एज ए टीचर जैसे कि मैंने सेलेक्ट किया था, यहाँ पर मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैंने सेलेक्ट किया था एजुकेशन, ठीक है। तो यहाँ पर मैं टीचिंग कराता हूँ, मतलब पढ़ाता हूँ, तो यहाँ पर मैं टीचर सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। आप जो भी काम करते हैं वो आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर पूछा गया है कि आपका मासिक आय यानी कि मंथली इनकम कितना है, तो मंथली इनकम आपको यहाँ पर जो है एक मोटा मोटी डालना है, जैसे कि यहाँ पर मैं डाल देता हूँ बाईस हज़ार रुपये, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा खाली बॉक्स का, खाली बॉक्स पे टिक करेंगे और उसके बाद आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा नेक्स्ट का, नेक्स्ट के ऊपर आप क्लिक करेंगे। पूरा टोटली सिलेक्ट करने के बाद नीचे आप आ जाएंगे नेक्स्ट पेज पर, जहां पर आपको पूछा गया है आप अपनी मासिक आय कब प्राप्त करते हैं, यानी कि मासिक आय आपका जो है इनकम जो है वो कितने तारीख को आपको मिलता है। फर्स्ट सेकंड जो भी आपका तारीख है वो आप एक जो है यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे, वो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब मैं आपको सारा कुछ यहाँ पर प्रोसेस लाइव दिखा रहा हूँ, बस आपको ए टू जेड प्रोसेस देखना है, तभी आपको लोन यहाँ से मिलेगा। अब देखिए यहाँ पर आपको पूछा गया है कि आप अपना आय कैसे प्राप्त करते हैं, बैंक अकाउंट में, चेक के रूप में या कैश के रूप में, आप वो यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे।
उसके बाद यहाँ पर आपको पूछा गया है, क्या आपने पहले कभी किसी एप्लीकेशन से लोन लिया है, लोन का अनुभव किया है? अगर लिए हैं तो यस करेंगे, नहीं लिए हैं तो आप यहाँ पर नो कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा आपको एक जीमेल अकाउंट सेलेक्ट करने का, तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा कंटिन्यू विथ गूगल का। आपको सिंपल से कंटिन्यू विथ गूगल के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल में जो भी जीमेल अकाउंट लॉगिन होगा वो आपको देखने को मिल जाएगा। एक जीमेल अकाउंट सेलेक्ट करके ओके पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद एव्यूलेट माई लोन के ऊपर आप नीचे क्लिक करेंगे।
अब जैसे आप यहाँ पर एव्यूलेट माई लोन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर लोन अप्रूव्ड किया जाएगा, यानी कि लोन अप्रूव्ड दिया जाएगा। जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे मुझे दो हज़ार रुपये का अप्रूवल, मतलब टोटल अप्रूवल जो मिला है वो मिला है दो हज़ार तीन सौ बासठ रुपये का। तीन सौ बासठ रुपये यहाँ पर चार्ज काटा जा रहा है। मेरे बैंक अकाउंट में यहाँ पर दो हज़ार रुपये का अमाउंट ट्रांसफ़र किया जाएगा इस एप्लीकेशन से अभी, ठीक है। तो अगर आपको कम अमाउंट का लोन चाहिए, ज़्यादा अमाउंट का लोन नहीं चाहिए, तो ये बेस्ट एप्लीकेशन है आपके लिए। सबसे पहले तो आपको यहाँ पर लोन अप्रूवल मिल जाएगा। अब आपको इस अमाउंट को बैंक में लेने के लिए नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा रिसीव का, आपको सिंपली रिसीव के ऊपर नीचे क्लिक करना है। अब देखिए क्लिक करेंगे, आप आ जाएंगे लास्ट पेज पर, जहां पर आपको अपना बैंक डिटेल्स फिल करना है। उसके बाद आपका लोन अमाउंट डायरेक्टली आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र किया जाएगा। तो इसके लिए देखिए सबसे पहले नंबर पर ऑप्शन मिलेगा बैंक अकाउंट नेम का। यहाँ पर आप अपना अकाउंट होल्डर नेम डालेंगे, यहाँ पर बैंक अकाउंट नंबर डालेंगे जो आपका अकाउंट नंबर है, और यहाँ पर आप अपना बैंक का आईएफएससी कोड डालेंगे। और उसके बाद टोटली डिटेल्स डालने के बाद नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा रिसीव मनी का। रिसीव मनी के ऊपर क्लिक करके आप एप्लीकेशन को सबमिट कर देंगे। उसके बाद आपका अमाउंट जो है वो दो घंटे के अंदर आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र किया जाएगा, यानी कि दो घंटे के अंदर आपके बैंक अकाउंट में अमाउंट आ जाएगा जो आपका लोन अमाउंट अप्रूव्ड हुआ है। तो यहाँ पर आप टोटली देख पा रहे होंगे, यहाँ पर आपको अपना बैंक डिटेल्स फिल करके रिसीव मनी के ऊपर क्लिक कर देना है, आपका अमाउंट डायरेक्टली आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगा। अब एप्लीकेशन को कहाँ से इंस्टॉल करना है, कैसे इंस्टॉल करना है, वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले आपको एप्लीकेशन का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे दिया है और कमेंट बॉक्स में भी दे दिया है। उस पर आप क्लिक करेंगे, सीधे आप प्ले स्टोर पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको इंस्टॉल का ऑप्शन मिल जाएगा। इंस्टॉल पे क्लिक करके एप्लीकेशन को सबसे पहले आप इंस्टॉल कर लेंगे। अब देखिए ये जो एप्लीकेशन है मैंने आपको पहले भी बताया था हंड्रेड परसेंट सेफ है और आरबीआई जो है आरबीआई रजिस्टर्ड एप्लीकेशन है। तो आप इस एप्लीकेशन से लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, लोन ले सकते हैं। मैंने आपको ए टू जेड प्रोसेस बता दिया है कैसे आपको लोन के लिए अप्लाई करना है और कैसे आपको लोन अप्लाई करने के बाद बैंक अकाउंट में लेना है। जो प्रोसेस मैंने आपको बताया वही प्रोसेस से आपको लोन के लिए अप्लाई करना है। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद पूरा वीडियो देखने के लिए।